Raja veer vikramajeet ki mayavi nagari ki yatra की कहानी episode 36 में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। यदि video पसंद आए तो लाइक जरूर करें। तो आइए आपका ध्यान उसी प्रसंग से जोड़ता हूं। उन दोनों ने फल तोड़कर इकट्ठे किए और फिर साथ बैठकर खाने लगे। नीलिमा, एक बात कहूं तुमसे? राजा विक्रमादित्य ने अचानक उसकी तरफ देखते हुए पूछा। हम हम कहो, नीलिमा ने बढ़ी हुई धड़कन से कहा। वो राजा के ऐसे अचानक उसकी तरफ देखने और निहारने से उसकी धड़कनें अपना नियंत्रण खोती जा रही थीं। मुझे तुमसे मिले कुछ ही समय हुआ है, अपितु हम कल ही मिले थे, परंतु मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं तुमसे बरसों से जानता हूं, बहुत बार मिल चुका हूं, तुम्हें अच्छे से पहचानता हूं। विक्रमादित्य ने उसके चेहरे को गौर से देखते हुए कहा। विक्रमादित्य के मुंह का निवाला मुंह में और हाथ का हाथ में रह गया और फिर उसे जोर से खांसी आने लगी। नीलिमा, तुम ठीक तो हो? राजा ने अपने हाथ में पकड़ा फल घास पे रखते हुए कहा और उठकर नीलिमा के पीछे चला गया। उसने होले से उसकी कमर पर हाथ रखा और फिर सहलाने लगा। नीलिमा को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसी कोई प्रतिक्रिया देगा। उसको झटका सा लगा। उसे थूक गटकना भी मुश्किल हो गया। एकदम से उसकी खांसी भी बंद हो गई। अब कैसा महसूस हो रहा है? राजा ने उसके सामने आते हुए कहा। मेरी धड़कनों को बेकाबू करके, मेरी हालत खराब करके पूछते हो हाल कैसा है? कैसे बताऊं तुम्हारे छूने से कैसा प्रतीत होता है मुझे? जैसे पहले सावन की बूंदें पृथ्वी को भिगोती है और अंतर्मन उन बूंदों के साथ ही नाच उठता है, कुछ ऐसा सा एहसास होता है जब तुम साथ होते हो। तुम्हारा छूना तो जैसे हजार पुष्पों के स्पर्श की भांति आनंद देता है। तुम्हारे हल्के से छूने से भी ऐसा लगता है आकाशीय तड़ित, आकाश में चमकने वाली बिजली मेरे शरीर में ही प्रवेश कर गई हो। कैसे बताऊं कैसा हाल है मेरा? नीलिमा ने मन ही मन हल्की सी मुस्कान के साथ कहा। क्या हुआ? क्या सोच रही हो? तुमने अभी तक मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं दिया। तुम ठीक हो ना? राजा ने फिर से अपने प्रश्न को दोहराया। हाँ ठीक हूं, वो बस गले में फल अटक गया था तो जरा सी खांसी चल पड़ी थी, नीलिमा ने कहा। आराम से खाओ, राजा ने कहा। हम, नीलिमा ने राजा से नजरें हटाते हुए कहा और फिर से फल खाने लगी। दोनों ने भोजन समाप्त किया और फिर आगे बढ़ चले। कुछ देर बाद ही वो उस उपवन को पार कर चुके थे। कुछ दूर चलने पर ही उनके सामने एक विशाल सी नदी आ गई। अगर तैर के पार करते तो काफी समय लगता, इसलिए नीलिमा ने अपना कद बढ़ाया और राजा विक्रमादित्य को अपने कंधे पर बैठा लिया। फिर दोनों जैसे ही नदी के दूसरी तरफ पहुंचे, नीलिमा ने उसे जल्दी से नीचे उतारा और अपने सामान्य रूप में आकर आगे आगे चलने लगी। उसे लज्जा सी महसूस हो रही थी। अब वो फिर से एक जंगल में थे।
ये जंगल भी बाकी जंगलों की ही तरह बहुत खूबसूरत था। वहां कुछ फल भी लगे थे। निरंतर चलते रहने थे। भूख तो लग ही आई थी, इसलिए उन्होंने फिर से भोजन करने की सोची। वे दोनों पेड़ों के पास जाकर फल तोड़ने लगे। वो दोनों खाने बैठे ही थे कि उन्हें अजीब सी आवाजें आने लगी। उन्होंने सोचा, जंगल है, कोई जीव होगा। ये सोच के उन ध्वनियों की अवहेलना कर भोजन करने में जुट गए। परंतु कुछ देर बाद वो ध्वनियां पहले से अधिक तेज हो गईं। ऐसा लग रहा था जैसे कोई सांप फूंफकार रहा हो। नीलिमा और वनकीर्ति दोनों के कान खड़े हो गए। राजा विक्रमादित्य ने अपनी तलवार पर हाथ जमा लिया और चौकन्ना हो गया। नीलिमा भी अपनी तेज निगाहों से अपने आसपास की जगह का जायजा लेने लगी। आसपास सभी सही जानकर वो दोनों अपने स्थान से खड़े हो गए और थोड़ा आगे चलकर देखने लगे। नीलिमा आगे थी और विक्रमादित्य पीछे। नीलिमा आगे की तरफ देख रही थी और राजा का ध्यान पीछे था। तभी यकायक एक बड़ा सा सांप उनके सामने आ गया। राजा उसे देखते ही बुरी तरह चौंक गया, क्योंकि उसने आज तक इतना बड़ा सांप नहीं देखा था। वो गहरे काले रंग का था, जिस पर सफेद रंग की तिरछी पंक्तियां बनी हुई थीं। उसका चेहरा इतना भयानक था कि देखने वाली की रूह कांप जाए। उसके चेहरे को देखते हुए वो काफी गुस्से में नजर आ रहा था। नीलिमा उससे कुछ ही दूरी पर थी। वो उस सांप को देखते ही चौकन्नी हो गई और जैसे ही अपना कद बढ़ाने लगी, वो सांप तेजी से फुंफकारते हुए उसकी तरफ बढ़ा और उस पर अपनी पूंछ से वार कर दिया। वो सांप इतना शक्तिशाली था कि नीलिमा हवा में उड़ते हुए कुछ दूरी पर जा गिरी और एक पत्थर से टकरा गई। उसके सिर में फूट आ गई और वहां से रक्त रिसने लगा। राजा विक्रमादित्य ने नीलिमा की ऐसी हालत देखी तो उसकी आंखों में खून उतर आया। वो भागकर नीलिमा के पास जाना चाहता था, परंतु पहले उस सर्प को मारना भी आवश्यक था, वरना वो सर्प उसे भी चोटिल कर देता तो वो नीलिमा को भी नहीं बचा पाता। राजा ने गुस्से भरी लाल आंखों से उस सर्प की तरफ देखा और वो सर्प फुंफकार के साथ जैसे ही उसकी तरफ बढ़ा, उसने हवा में उछलते हुए अपनी तलवार से उसकी गर्दन पर वार कर दिया। चूंकि तलवार मायावी थी और एक सिद्ध पुरुष की थी, तो उसके आगे सर्प को अपने प्राणों की आहुति देनी ही पड़ी। उसका सिर धड़ से अलग हो गया और उसके दोनों हिस्से दूर पड़े तड़पने लगे। राजा ने अपनी तलवार वापस म्यान में डाल ली और दौड़ते हुए नीलिमा के पास चला गया। वो अचेत पड़ी थी। उसके सिर से काफी खून बह रहा था। उसका नीला सा चेहरा लाल हो चुका था। उसकी सांसें भी काफी तेज चल रही थीं। राजा जोर से चीखा और फिर नीलिमा को अपनी गोद में उठा लिया। वो जल्दी से पास ही की एक नदी के पास पहुंचा और नीलिमा को अपनी गोद में लिए हुए ही किनारे पर बैठ गया। उसने अपने एक हाथ को उसके सिर के नीचे लगा लिया और दूसरे हाथ से पानी भरकर उसके चेहरे पर छिड़क दिया। लेकिन नीलिमा ने आंखें नहीं खोली। देखते हैं इस वीरान जंगल में राजा विक्रमादित्य नीलिमा को कैसे बचाता है, बचा पाता भी है या फिर वो अभी अभी मिले इस नए साथी को यही खो देगा।
नीलिमा के आंखें न खोलने पर राजा घबरा गया। वो व्याकुलता से नीलिमा की ओर देखने लगा। नीलिमा, कृपया करके अपने नेत्र खोलो, तुम्हें कुछ नहीं हो सकता। नीलिमा, मेरी तरफ देखो, मुझसे बात करो, राजा ने उसके गाल को थपथपाते हुए कहा। परंतु नीलिमा ने कोई हरकत नहीं की। राजा ने फिर से अपने हाथों में जल भरा और उसके चेहरे पर छिड़क दिया। उसने दो तीन बार ऐसा किया तो नीलिमा ने अपने आंखें खोल दी। उसे आंखें खोलते देख राजा का मुरझाया हुआ चेहरा खिलखिला उठा। नीलिमा, तुम ठीक तो हो ना? विक्रमादित्य ने उसके चेहरे को अपने हाथों के भरते हुए कहा। नीलिमा ने धीमे से अपनी पलकें झपकाई, लेकिन फिर से उसकी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा और वो मूर्छित हो गई। अभी अभी विक्रमादित्य की सांस में सांस आई थी, लेकिन नीलिमा के फिर से बेहोश होने पर वो फिर से उदासी से घिर गया। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा नीलम, विक्रमादित्य ने उदासी भरे चेहरे से कहा। खून ज्यादा बहने के कारण नीलिमा को बार बार मूर्छना आ रही थी। वो थी तो राक्षसी ही, परंतु उसमें मनुष्य जैसे विकार होना थोड़ी आश्चर्यजनक बात थी। पर राजा को अभी जैसे कुछ सूझ ही नहीं रहा था। वो केवल नीलिमा की चोट और उससे रिसकर सूखे रक्त को देखकर स्वयं को दोषी ठहरा रहा था। तभी उसे एक जड़ी बूटी का ध्यान आया। बचपन में एक बार उसकी बहन के चोट लगने पर एक वैद्य ने उसके पास जंगल से वो जड़ी बूटी मंगाई थी। उसने नीलिमा को उठाकर अपनी पीठ पर लाद लिया और फिर जंगल की तरफ बढ़ गया। उसने आसपास वो जड़ी बूटी ढूंढी तो जल्द ही उसकी तलाश पूरी हो गई। उस औषधि के वहां कई पौधे लगे हुए थे। राजा ने नीलिमा को एक पेड़ के नीचे लिटाया और फिर उस पौधे से पत्तियां और उसके फूल तोड़ने लगा। फूल पत्ते तोड़कर उसने दो बड़े बड़े पत्थर उठाए और दौड़ते हुए उन्हें नदी के जल से धो लाया। फिर उसने उन पत्थरों को पोंछा और जड़ी बूटियों को पीसने लगा। कुछ देर बाद ही वो फूल पत्तियां अच्छे से पीस चुकी थीं। उनके गुद्दे को विक्रमादित्य ने अपनी मुट्ठी में भरा और नीलिमा के पास पहुंच गया। फिर उसने एक हाथ से नीलिमा का मुंह खोला और दूसरे हाथ से उस गुद्दे का रस नीलिमा के मुंह में डाल दिया। कुछ तो उसके मुंह से रिसते हुए नीचे गिर गया और कुछ उसके पेट में। बचे हुए गुद्दे को विक्रमादित्य ने उसके सिर पर लगा दिया और अपनी बाजू का कपड़ा फाड़ के उसके सिर पे बांध दिया। फिर वो वहीं उसके पास बैठकर उसके होश में आने का इंतजार करने लगा। धीरे धीरे रात हो चुकी थी। पूरा जंगल अंधेरे से भर चुका था, लेकिन नीलिमा को अभी तक होश नहीं आया था। राजा को काफी घबराहट हो रही थी। वो बार बार उसके गाल थपथपाते हुए उसे उठाने की कोशिश कर रहा था, पर वो होश में आने का नाम ही नहीं ले रही थी। राजा अब फिर से उन जड़ी बूटियों को तोड़ने के लिए खड़ा हो गया, लेकिन तभी नीलिमा ने अपनी आंखें खोल दी। विक्रमादित्य, नीलिमा ने अधखुली आंखों से कहा। उसका सिर बहुत तेज दर्द कर रहा था, इसलिए वो बमुश्किल ही बोल पा रही थी।
उसके मुंह से अपना नाम सुन के राजा की धड़कनें बेतहाशा धड़कने लगीं। वो शीघ्रता से नीलिमा के पास बैठा और उसे अपने गले से लगा लिया। ईश्वर का शुक्र है तुम ठीक हो। पता है मैं कितना घबरा गया था, राजा ने संवेदना से कहा। वो अपनी भावनाओं पर बिल्कुल भी निरंतर नहीं रख पा रहा था। नीलिमा के दूर जाने के डर से ही वो बहुत घबरा गया था। वही नीलिमा के हाथ हवा में ही रह गए थे। वो उसके सीने से लगते ही पूरी तरह होश में आ गई थी और आंखें फाड़े सामने की तरफ देख रही थी। राजा को जैसे ही होश आया, उसने शर्मिंदा होकर नीलिमा को छोड़ दिया और पेड़ से टेक लगा के बैठा दिया। मैं ठीक हूं, नीलिमा ने दूसरी तरफ देखते हुए कहा। अच्छा तुम आराम करो, अभी रात को फल तो नहीं तोड़ सकते, इसीलिए जो तोड़े थे वहीं उठाकर ले आता हूं। तुम्हारा शरीर अभी बहुत कमजोर है, तुम्हारा भोजन करना बहुत आवश्यक है, राजा ने कहा। नहीं राजन, मैं ठीक हूं, हमें आगे बढ़ना चाहिए, नीलिमा ने उठने की कोशिश करते हुए कहा। शांति से विश्राम करो, तुम ठीक नहीं हो। इस समय आगे बढ़ने से ज्यादा आवश्यक तुम्हारा ठीक होना है। मैं फल लेकर आता हूं, विक्रमादित्य ने कहा और उठकर फल लेने के लिए चला गया। वो जैसे ही फल लेकर वापस आया, उसने देखा विक्रमादित्य एकदम स्वस्थ हो चुकी थी। उसके चोट के घाव भी नहीं दिख रहे थे। विक्रमादित्य आश्चर्यचकित होकर उसे देखने लगा। तुम्हारी चोट कहाँ गई? मेरा मतलब तुम्हें चोट आई थी ना, वो ठीक कैसे हो गई? राजा ने उसे एकटक देखते हुए पूछा। तुम भूल रहे हो तो बता दूं, मैं मायावी हूं। तब मैं बेचेत हो गई थी और रक्त बहने की वजह से कमजोरी आ गई थी। तुम्हारी औषधि से मुझमें शक्ति का संचार हो गया और मेरी मायावी शक्तियों का भी संचय होने लगा। इसलिए अब जब मुझमें पूरी तरह से शक्तियों का संचार हो गया था तो मैंने स्वयं को ठीक कर लिया, नीलिमा ने कहा। अच्छा तो ये बात थी, राजा ने हैरानी से कहा। हाँ, चलो भोजन करके अब आगे बढ़ते हैं, नीलिमा ने कहा। हम हम, राजा ने कहा और सारे फल उसके पास रख दिए। फिर दोनों ने उन्हें खाया और पानी पीकर आगे बढ़ चले। कुछ देर बाद ही उन्होंने अपना एक पड़ाव पूरा कर लिया था। अब वो अपने दूसरे पड़ाव की तरफ बढ़ चुके थे। जब एक पड़ाव में उन्हें इतनी सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ा तो देखने वाली बात है उन्हें आगे आगे किन किन चीजों का सामना करना पड़ेगा। आगे का सफर तो और भी रोचक होने वाला है। बने रहिए मेरे साथ और video देखते रहिए। समय के साथ तालमेल करते हुए विक्रमादित्य और नीलिमा अपने गंतव्य की ओर बढ़ते जा रहे थे। अब तक उन्होंने बहुत सी दूरी तय कर ली थी। रात के आखिरी पहर तक चलने के बाद विक्रमादित्य थक कर चूर हो चुका था। उसने नीलिमा को रुकने के लिए बोला और एक वृक्ष का सहारा लेते हुए लेट गया। नीलिमा भी उसकी हालत समझ रही थी, इसलिए उसने कुछ नहीं कहा और विक्रमादित्य के दूसरी तरफ वाले वृक्ष का सहारा लेकर वो भी वहीं बैठ गई। कुछ देर बाद ही निद्रा देवी उनकी आंखों में समा गई और वो दोनों निद्रावस्था में पहुंच गए।
थक कर सोने पर जो सुकून मिलता है, उसकी बात ही अलग होती है और इस वक्त राजा के मुख पर वही सुख नजर आ रहा था। कुछ वक्त बाद ही जब सूर्य की उजली किरणें उनके मुख पर पड़ी तो दोनों ही हड़बड़ाकर उठ गए। नीलिमा उठकर खड़ी हो गई और राजा विक्रमादित्य अंगड़ाई तोड़ने लगा। फिर दोनों एक दूसरे से विपरीत दिशाओं में चले गए। नित्य क्रिया के बाद समुद्र में स्नान किया और फिर भोजन करके फिर से आगे बढ़ चले। ऐसे ही चलते चलते उन्हें दोपहर हो गई। सूर्य आसमान में आग के गोले की तरह चमक रहा था। उसकी गर्मी से राजा विक्रमादित्य पसीने से बिल्कुल नहा चुका था। ताज्जुब की बात तो यह थी कि नीलिमा को भी पसीने आ रहे थे। राजा ने कई बार गौर किया, हंसना बेशक एक राक्षसी थी, पर उसमें बहुत से मानव गुण भी थे। पर विक्रमादित्य ने उससे कुछ भी पूछना ठीक नहीं समझा, क्योंकि उसने एक दो बार पूछने की कोशिश की थी तब नीलिमा ने उसे टाल दिया था। इसलिए उसने सोचा, राक्षसों के भी कई प्रकार होते हैं, क्या पता नीलिमा कौन से प्रकार की राक्षसी है। काफी दूर तक चलने के बाद विश्राम करने के उद्देश्य से वो दोनों एक वृक्ष के किनारे बैठ गए। कुछ फल भी तोड़ लिए थे। उन्हें खाने के बाद विक्रमादित्य ने सोने के उद्देश्य से अपनी आँखें बंद कर लीं। वृक्ष के नीचे बहुत शीतल और ताजा हवा चल रही थी। कुछ विक्रमादित्य थका हुआ था ही, कुछ ही देर में उसकी आँख लग गई और वो गहरी नींद में पहुँच गया। परंतु नीलिमा को अभी नींद नहीं आ रही थी तो वो आगे बढ़ने के लिए रास्तों के बारे में सोचने लगी कि कौन से से वो जल्दी पहुँचेंगे। वो आँखें बंद किए गहन सोच में डूबी हुई थी कि उसे सीसी की आवाज आई। नीलिमा ने अपनी आँखें खोली तो उसकी नजर सीधे विक्रमादित्य पर गई। उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सर्प बैठा था। उसका रंग हल्का गुलाबी, चटक लाल और काला था। ऐसा सर्प शायद ही कभी किसी ने देखा हो। वो देखने में बेहद सुंदर लग रहा था। नीलिमा ने जल्दी से प्रतिक्रिया दी और सर्प को अपने हाथ में पकड़कर दूर फेंक दिया। लेकिन हड़बड़ाहट में वो खुद को संभाल नहीं पाई और सीधा विक्रमादित्य के ऊपर जा गिरी। ऐसे किसी भारी चीज के ऊपर गिरने पर राजा ने भी शीघ्रता से अपनी आँखें खोली और स्फूर्ति दिखाते हुए जैसे ही अपने ऊपर से उसे पटखनी देनी चाहिए, नीलिमा का चेहरा देखकर वो रुक गया। वो दोनों बेहद करीब थे, यहाँ तक कि दोनों की साँसें भी आपस में टकरा रही थीं। विक्रमादित्य को न जाने क्या हुआ, उसने अपने हाथ उसके चेहरे की तरफ बढ़ा दिए, लेकिन उससे पहले ही नीलिमा खड़ी हो गई और राजा को सामने की ओर देखने को कहा। विक्रमादित्य झेंप कर अपने ख्यालों से बाहर आया और नीलिमा के हाथ के इशारे की ओर देखने लगा। वहाँ एक अति सुंदर और अनोखे नाग को देख विक्रमादित्य के भी आश्चर्य का कोई ठिकाना नहीं रहा। तभी एक और आश्चर्यजनक घटना घटी। वो सर्प फुंफकारते हुए अपना फन फैलाकर ऊपर उठा और देखते ही देखते एक स्त्री में बदल गया। विक्रमादित्य की तो आँखें ही चौंधिया गईं। उसने इच्छाधारी नाग नागिनों के बारे में केवल कहानी किताबों में ही सुना पड़ा था।
आज एक इच्छाधारी नागिन उसके सामने खड़ी थी, उसे बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा था। वो अपनी आंखें मल मल के उसे देख रहा था। वो स्त्री सच में बहुत खूबसूरत थी। उसने लाल और काले रंग का सुंदर सा लिबास पहना था जिसमें उसकी पेट और कमर साफ नजर आ रहे थे। उसका सुडौल शरीर और कमर से नीचे तक आते बाल, उनमें भी नाक के फन का बना हुआ सुनहरा ताज, कुल मिला के वो बेहद खूबसूरत और आकर्षक लग रही थी। ऐसी स्त्री शायद ही राजा ने कभी देखी थी। उस स्त्री पर विक्रमादित्य की इतनी गहरी नजरें देख नीलिमा के दिल में बेचैनी सी होने लगी और उस स्त्री के प्रति ईर्ष्या की भावना मन में घर कर गई। परंतु विक्रमादित्य उसे उस नजर से देख ही नहीं रहा था जिस नजर से नीलिमा समझ रही थी। वो तो उसे इसलिए आश्चर्यचकित होकर देख रहा था क्योंकि नाग से मनुष्य में परिवर्तित होना उसके लिए कोई साधारण बात नहीं थी। वो स्त्री होठों पर मुस्कान लिए विक्रमादित्य की तरफ बढ़ी तो पूरा जंगल उसके पैरों में पहनी पायलों की छन छन की आवाज से गूंज उठा। उसकी चाल भी इतनी अद्भुत थी कि चलते हुए भी वो किसी को भी अपने निकट आने के लिए वशीभूत कर दे। ऊपर से उसके चेहरे की मुस्कान तो ऐसी थी कि मनुष्य हृदयघात से ही मर जाए। मुस्कुराते हुए तो वो और भी सुंदर और प्यारी लग रही थी। कमर को लचकाते हुए मुस्कान के साथ जैसे वो चल रही थी। अगर राजा विक्रमादित्य की जगह कोई और होता तो अब तक सैकड़ों बार उस पर अपना हृदय न्योछावर कर चुका होता। परंतु वीर विक्रमादित्य ठहरा। वो किसी की सुंदरता के आधार पर उसके प्रेम में पड़ जाए, ऐसा तो होना असंभव था। प्रेम नहीं आकर्षण, क्योंकि सूरत देख के केवल आकर्षण ही होता है। उस स्त्री को अपनी तरफ बढ़ते देख विक्रमादित्य की आंखें छोटी छोटी हो गईं। वहीं नीलिमा अजीब सा मुंह बनाते हुए उसे घूरे जा रही थी। वो स्त्री विक्रमादित्य के समीप आकर खड़ी हो गई तो विक्रमादित्य थोड़ा पीछे हो गया। डरो मत मानव, मैं तुम्हें कष्ट नहीं पहुंचाऊंगी, उस नागिन ने मुस्कुरा के कहा। आप हैं कौन और यहां क्यों आई हैं? राजा विक्रमादित्य ने पूछा। मैं एक इच्छाधारी नागिन हूं। मैं यहां आई तो अपनी आदतानुसार तुम्हें डसने के उद्देश्य से थी, परंतु मैं तुम्हारी सुंदरता पर मुग्ध हो गई हूं। मेरे राज्य में भी बहुत से नाग हैं, अति आकर्षक हैं, परंतु तुम्हारे जैसा कोई नहीं। मैंने अपने जीवन काल में बहुत से मनुष्य भी देखे हैं, लेकिन तुम्हारे जोड़ का आज तक कोई नहीं देखा। तुम तो सबसे सुंदर और पल भर में किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित करने वाले प्रतीत होते हो। मैं तुम पर मोहित हो गई हूं मानव, उस नागिन ने विक्रमादित्य के चेहरे की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा। नीलिमा उसकी बातों और हरकतों से असहज हो गई, इसलिए मुंह फेरकर खड़ी हो गई। उसे उस नागिन पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था। ये आप कैसी बातें कर रही हैं? कृपया थोड़ा दूर होके बोलिए, मैं तो आपको जानता तक नहीं, विक्रमादित्य ने पीछे होते हुए कहा। तो अभी जान लो, मेरा नाम अमृता है। मैं विशाल साम्राज्य नागदेश के राजा नागेश्वर भद्रक की पुत्री हूं।
नागिस्तान की राजकुमारी। मुझसे ज्यादा सुंदर और आकर्षक मानव जाति में तो कोई हो ही नहीं सकता। नागिस्तान में भी नहीं है। अब अपने बारे में बताओ कुछ। अमृता ने विक्रम को एक सांस घूरते हुए कहा, मेरा नाम विक्रमादित्य है। मैं अवंतिका राज्य से यहां अपने पिता के लिए एक औषधि लेने आया हूं। अब कृपया मेरा मार्ग छोड़िए और जाइए यहां से। राजा ने सीधे सपाट शब्दों में कहा। अब यह संभव नहीं है विक्रमादित्य। मैं सच में तुम पे अत्यधिक मोहित हो गई हूं। मैं तुम्हें पाना चाहती हूं। अब तुम्हें केवल और केवल मेरा ही होना होगा। मेरे साथ मेरे साम्राज्य नागिस्तान चलकर मुझसे विवाह करना होगा। अमृता ने गंभीरता से कहा। इस बार तो नीलिमा का गुस्सा सातवें आसमान पर था, परंतु वो राजा विक्रमादित्य के उत्तर की प्रतीक्षा करने लगी और शांत रही। नहीं अमृता, ये कभी नहीं हो सकता। तुम मुझे स्वयं से प्रेम करने के लिए बाध्य नहीं कर सकती। विक्रमाजीत ने हल्के गुस्से से कहा। क्यों नहीं कर सकती? अमृता को जो चाहिए होता है वो उसे हासिल करके ही रहती है। और तुमसे तो मुझे प्रेम हुआ है, तुम्हें तो मेरे साथ चलना ही होगा। अमृता ने भी गुस्से से कहा। यह प्रेम नहीं है अमृता, यह केवल आकर्षण है। प्रेम कभी किसी की सुंदरता, ओहदे और धन धान्य की वस्तुएं देखकर नहीं होता। तुम्हें मैं सुंदर लगा तो तुम मोहित हो गई और अब मुझे जबरदस्ती स्वयं का बनाने के लिए अपने साथ चलने को बाध्य कर रही हो। यह प्रेम नहीं है। राजा विक्रमादित्य ने गंभीर शब्दों में कहा। ठीक है, आकर्षण है न तो मैं तुम्हारी तरफ आकर्षित हो गई तो तुम क्यों नहीं हुए? क्या मैं सुंदर नहीं हूं? मैं अच्छी नहीं दिखती या फिर मुझ में कोई और कमी है? अमृता ने उसे घूरते हुए पूछा। तुम बहुत सुंदर हो अमृता। सच बताऊं तो मैं इतना बड़ा हो चुका हूं, लेकिन मैंने अपने पूरे जीवन काल में तुम जैसी सुंदर और सुडौल काया वाली स्त्री नहीं देखी। कोई भी इंसान तुम्हें देख के आकर्षित हो सकता है। तुम्हें देखते ही तुम्हें पाने को विचलित हो सकता है, अपने मन में तुम्हारे लिए आकांक्षाएं जगा सकता है। राजा केवल सच्चाई बता रहा था, परंतु अमृता इसे उसकी भावनाएं समझ रही थी और साथ ही अपनी सुंदरता की प्रशंसा पर मुस्कुरा रही थी। वहीं नीलिमा ने अपनी मुट्ठियां कस के बंद कर ली थीं। न जाने क्यों पर उसकी पलकें भी भीग गई थीं। मतलब तुम्हें मैं पसंद हूं और तुम मेरा प्रणय निवेदन स्वीकार कर रहे हो? अमृता ने बड़ी सी मुस्कान होठों पर ले कहा। मैंने ऐसा तो नहीं कहा। मैं केवल बता रहा था कि तुम बहुत सुंदर हो। कोई भी पुरुष तुमसे विवाह करने के लिए तैयार हो जाएगा, परंतु मैं नहीं। मैं यहां अपने पिता के लिए औषधि लेने आया हूं और वही लेकर जाऊंगा। इसके अतिरिक्त कुछ नहीं। राजा ने शून्य भावों से कहा। उसकी बात सुनकर नीलिमा का चेहरा खिल उठा। वहीं अमृता गुस्से से भर उठी। वो आवेग में आते हुए बोली, मुझे न सुनने की आदत नहीं है छोकरे। मैं जिस वस्तु को चाहती हूं उसे प्राप्त करके ही मानती हूं।
मैं ऐसा करना तो नहीं चाहती थी, पर तुम अब मुझे मेरा फन चलाने के लिए विवश कर रहे हो। अमृता ने गुस्से से तेज तेज साँसें लेते हुए कहा, अमृता, ये कैसा प्रेम है तुम्हारा? एक तरफ तो कहती हो प्रेम करती हो, प्राप्त करना चाहती हो, और दूसरी तरफ मुझे मारने की धमकी दे रही हो। राजा विक्रमादित्य ने बिना किसी भाव के कहा, मानव, मुझे पता है तुम मुझे अपने शब्द जाल में फंसाने की कोशिश कर रहे हो। बचपन से सुनती आई हूं, ये मनुष्य किसी के नहीं होते, बस मतलब के साथी होते हैं। मीठी मीठी बातें करने वाले तो सबसे ज्यादा खतरनाक होते हैं। ये नागों से कम नहीं होते। फर्क बस इतना है, हमारे दांतों में जहर होता है, हम सामने से काटते हैं, लेकिन तुम्हारी तो जुबान ही जहरीली होती है। उसे अमृत दिखा के मीठी मीठी बातें करते हो और फिर पीछे से वार करते हो। मैं तुम जैसे के शब्द जाल में नहीं फंसने वाली। मनुष्य से हमें हमेशा से ही नफरत रही है, लेकिन तुम्हारी सुंदरता पे मैं कुछ देर के लिए मुग्ध हो गई थी और सोचा था तुम्हें अपना बना लूं, पर तुम इस लायक हो ही नहीं। हमारे नागिस्तान में नागों की कमी नहीं है जो मैं तुम जैसे तुच्छ मनुष्य को पाने के लिए मिन्नतें करूं। अमृता ने गुस्से से कहा और अपना रूप बदल लिया। अब वो आधी नागिन और आधी इंसान बन चुकी थी। विक्रमादित्य, ये तुम क्या कर रहे हो? इस नागिन के आगे तुम्हें झुकने की या अपने प्राणों की बख्शीश मांगने की आवश्यकता नहीं है। हम इसका सामना करेंगे। काफी देर तक अमृता की बकबक सुनने के बाद नीलिमा तमताए हुए चेहरे से बोली। उसकी बात सुनकर अमृता पहले से भी ज्यादा क्रोधित हो गई। वो दस कर जान लेने वाली नजरों से नीलिमा को घूर रही थी। नीलिमा के सामना करने की बात को युद्ध की ललकार समझ अमृता क्रोधित होते हुए बोली, अच्छा तो तुम मेरा सामना करोगी? एक बदसूरत और मामूली सी राक्षसी महानागिन अमृता का सामना करेगी। आओ तुम्हें तुम्हारी औकात दिखाऊं। अगर तुम्हें जान से नहीं मार दिया तो मैं भी नागिस्तान की नागिन नहीं। अमृता ने गुस्से से उबलते हुए कहा, और जो उसका आधा शरीर स्त्री का था वो भी नागिन में बदल गया। इस वक्त वो बहुत विकराल और भयानक रूप धारण किए हुए थी। क्रोध की वजह से उसका सर्प वाला चेहरा बेहद खतरनाक दिख रहा था। वो फुंफकारते हुए जैसे ही प्रहासना की ओर बढ़ी, राजा विक्रमादित्य नीलिमा के सामने ढाल बनकर खड़ा हो गया। रुक जाओ अमृता, उसके समीप जाने का प्रयत्न भी मत करना। तुम मुझे मारना चाहती थी ना, तो मुझ पे ही वार करो, उस पे नहीं। राजा विक्रमादित्य ने चीखते हुए कहा। महाराज, तुम सामने से हट जाओ, मुझ पे विश्वास रखो, मैं इसे हरा दूंगी। तुम इससे डरो मत, ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। नीलिमा ने क्रोधित होते हुए गंभीर भावों से कहा। तुम्हारे दिमाग का संतुलन बिगड़ गया है क्या नीलिमा? वो एक मायावी नागिन है, तुम उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाओगी, परंतु वो तुम्हारा बहुत कुछ बिगाड़ देगी। तुम शांत रहो और शांति से चली जाओ यहां से। राजा विक्रमादित्य ने क्रोधित होते हुए कहा, अगर ये मायावी है तो इतनी माया मेरे पास भी है कि मैं तुम्हारी और स्वयं की रक्षा कर सकूं। नीलिमा ने भी गुस्से से अमृता को घूरते हुए कहा।
अभी राजा कुछ कहता, इससे पहले ही अमृता ने उस पर अपनी पूंछ से वार कर दिया और raja vikramaditya वहाँ से हटते हुए थोड़ी दूर जा गिरा। गनीमत था कि उसे कोई चोट नहीं आई, लेकिन उस पर वार करके अमृता ने नीलिमा के क्रोध को और ज्यादा बढ़ा दिया था। राजा वीर विक्रमाजीत को गिरते देख वो भड़क उठी थी। उसने अपनी आँखें बंद की और देखते ही देखते विकराल रूप धारण कर लिया और फिर जब आँखें खोली तो उसकी आँखें गुस्से से ऐसे लाल हो चुकी थीं जैसे उनमें रक्त भर दिया गया हो और वो अभी रिसकर बहने लगेगा। उसने अपनी दिशा मोड़ते हुए जैसे ही ज्वाला सी दहकती आँखों से एक नजर अमृता की ओर देखा, एक बार तो अमृता की भी पूंछ में कंपन सा होने लगा। पर वो तो नागिन थी, महानागिन ऐसे कैसे पीछे हट जाती। इसीलिए फिर से खुद के अंदर क्रोध भरा और हो गई तैयार नीलिमा से भिड़ने के लिए। नीलिमा का यह रूप देखकर एक बार तो raja vikramaditya के भी पसीने छूट गए थे। ऐसा नहीं था कि उसने नीलिमा को इस रूप में नहीं देखा था, दो तीन बार वो देख चुका था, परंतु इस समय जो उसके मुख पर क्रोध और आँखों में आग सी जल रही थी, उसे देख के तो अच्छे अच्छों के पसीने छूटने लगे। अमृता जैसे ही फुंफकारते हुए नीलिमा की तरफ बढ़ी, नीलिमा भी उसकी तरफ बढ़ी और उसकी गर्दन पकड़ ली। फिर उसकी पूंछ और पेट पर से पकड़ के उसे अपने कब्जे में लेते हुए उसका सिर नीचे जमीन पर पटकने लगी। अमृता भी कहाँ कम थी, उसने दिमाग लगाते हुए अपनी केंचुली उतार दी, जिससे वो फिसलते हुए नीलिमा के हाथ से छूट गई और नीलिमा के हाथ में बस उसकी उतारी हुई केंचुली रह गई। नीलिमा जैसे ही उस पर फिर से हमला करने के लिए बढ़ी, वो उसके हाथ में ही नहीं आई। केंचुली उतारने की वजह से उसकी नई खाल एकदम मखमली और फिसलनी हो गई थी, जिससे नीलिमा उसे पकड़ नहीं पा रही थी। पकड़ना चाह भी रही थी तो वो उसके हाथों से फिसल जाती थी। अब अमृता ने दूसरी तरफ मुँह करते हुए अपनी पूंछ से नीलिमा पर वार कर दिया, जिससे वो एक पेड़ से जा लगी। नीलिमा को तो ज्यादा चोट नहीं आई, लेकिन पेड़ उखड़कर दूर जा गिरा। नीलिमा क्रोधित होते हुए उठी और फिर नीचे झुककर अपने हाथों में मिट्टी भर ली। उन्हें हाथों में रगड़ते हुए आगे बढ़ी और फिर से अमृता को गर्दन से पकड़ लिया। मिट्टी की वजह से उसकी चिकनी खाल को पकड़ना आसान हो गया। फिर नीलिमा ने उसको ऐसी पटखनी दी कि कोई सामान्य मनुष्य होता तो उसकी रीढ़ की हड्डी के साथ-साथ बाकी की हड्डियों का भी कचुंबर बन चुका होता। पर वो तो एक मायावी नागिन थी। तेजी से उठी और क्रोध से फुंफकारते हुए टूट पड़ी नीलिमा पर। दोनों के बीच भीषण युद्ध छिड़ चुका था।